Hello friends, welcome to my YouTube channel Saraswati Commerce Academy. तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की Economics का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नेम है theoryofdemand. ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसमें से बहुत सारे जो क्वेश्चंस है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इस चैप्टर को जो है तीन चार वीडियो सेशन में जो है कंप्लीट कर देंगे। आप हर एक वीडियो सेशन जरूर देख लेना, आपको ये पूरा चैप्टर जो है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए theoryofdemand में क्या बताया गया है। अब इसके अंदर ना तीन बातें बताई गई है, एक तो होती है desire, एक होती है want, एक होती है demand. ठीक है, अब desire का मतलब क्या है, आप कोई चीज खरीदना तो चाहते हो लेकिन आपके पास पैसे ही नहीं है। आप एक चॉकलेट खरीदना तो चाहते हो लेकिन आपकी जेब में कुछ है ही नहीं, खरीदोगे कहाँ से? आपके अंदर सिर्फ विश है कि हाँ भाई ये चीज काश मैं खरीद लेता या लेती। ठीक है, आगे क्या है want. Want कब बनती है? जब आपके पास पैसे तो हैं लेकिन आप खरीदना नहीं चाहते, आप उसको खर्च नहीं करना चाहते। लेकिन demand क्या होती है? Demand वो होती है जब आपके पास पैसे भी हैं, आपके पास सारे रिसोर्सेज भी हैं और आप उस चीज को खरीदने के लिए तैयार भी हैं, यानी कि विलिंगनेस भी है आपकी, आप उसको खरीद भी सकते हैं, एबिलिटी भी है और आप उसको खरीदना भी चाहते हैं, तो वो क्या बन जाती है demand. तो अब demand क्या होती है इसमें ये बताया गया है। तो demand की फटाफट से डेफिनेशन देखिए क्या बताई गई है। The quantity of a commodity, यानी कि कमोडिटी का मतलब क्या होता है, कोई भी सामान या कोई भी goods. The quantity of a commodity which a consumer is willing, यानी कि किसी भी गुड्स की उतनी क्वांटिटी, मेन बात क्या है क्वांटिटी की, कितनी मात्रा में वो सामान ले रहा है, in which a consumer is willing, यानी कि वो खरीदने के लिए इच्छुक भी है, एंड एबल टू बाय, और खरीदने के लिए तैयार भी, खरीद सकता है वो सामान, उसके पास पैसे भी हैं, एट ईच पॉसिबल प्राइस, हर एक प्राइस लेवल पे during a given period of time, जो उस टाइम पीरियड पे जितना भी प्राइस चल रहा है वो उस टाइम पीरियड में उस चीज को, उस कमोडिटी को खरीदने के लिए तैयार भी है और उसके पास पैसे भी है और वो खरीदना भी चाहता है। लेकिन इसमें खास बात क्या है, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल, बाकी अन्य बातें समान रहने पर। ठीक है, इसमें ना काफी सारे आपकी बातें आती हैं, जैसे कि उसकी जो इनकम है वो सेम रहनी चाहिए उस एक, अ, गिवन एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, उसका टेस्ट, उसकी प्रेफरेंस, ठीक है, रिलेटेड गुड्स का प्राइस, वो सारी चीजें जो है सेम रहनी चाहिए। तो ये बताया गया है। तो इसमें क्या है, demand का मतलब क्या है, आप किसी भी गुड्स की यानी कि उतनी क्वांटिटी आप खरीदने के लिए तैयार भी है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे और आप एबल भी हैं। ठीक है, आप किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे कोई भी गुड्स खरीदने के लिए तैयार भी हैं, विलिंग भी हैं, लेकिन अन्य बातें समान रहने पर। आगे क्या है, demandschedule. अब demandschedule में मेन बात क्या आती है, अब आप ना ये जो demand है वो आप टेबुलर फॉर्म में यानी कि टेबल की फॉर्म में भी दिखा सकते हो, ग्राफिकल फॉर्म में भी दिखा सकते हो, ग्राफ की फॉर्म में भी। तो इसमें demandschedule में क्या कैसे बनाते हैं हम, इसमें बनाते हैं हम टेबल की फॉर्म में। ठीक है, तो टेबल की फॉर्म में अब हम इसे बनाएंगे। तो टेबल की फॉर्म में कैसे बनाते हैं demandschedule, it is a tabular statement. ये कैसे स्टेटमेंट है, टेबुलर स्टेटमेंट है, यानी कि एक टेबल की फॉर्म में बनाते हैं, showing various quantity Of commodities being demanded, यानी कि अलग-अलग जो क्वांटिटी जो है वो demand करी जा रही है, being demanded at various level of price at a given period of time, यानी कि एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम में अलग-अलग प्राइस लेवल पे क्वांटिटी जो है किसी भी गुड्स की जो है demand करी जा रही है, उसको हम एक टेबल की फॉर्म में दिखाते हैं, यानी कि अलग-अलग प्राइस लेवल पे जो सामान है वो लोग खरीदने के लिए तैयार है, उसको हम एक टेबल के फॉर्म में दिखा देते हैं। तो इसका तो मतलब ये है। अब demandschedule को हम दो पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, individualdemandschedule और marketdemandschedule. ठीक है, अब देखो इसमें सिर्फ इसमें कहाँ पे चेंज होगा, individualdemandschedule में क्या है कि सिर्फ हम एक कंज्यूमर की demand को स्टडी करते हैं, बाकी सारी डेफिनेशन वही है, बस ये डिमांडेड के बाद क्या लगा देना, बाय अ कंज्यूमर, यानी कि इसमें क्या बताया गया है, इंडिविजुअल कितनी demand करता है, इंडिविजुअल का मतलब एक पर्सन, अब एक जो पर्सन है वो कितनी demand करेगा इन कमोडिटीज की। ठीक है, अलग-अलग प्राइस लेवल पे एक पर्सन जो है कमोडिटीज की कितनी demand करता है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, वो आप इसके अंदर शो करोगे। ठीक है, और पूरी मार्केट उसके अंदर कितनी demand करेगी वो इसके अंदर शो करते हैं marketdemandschedule में। ठीक है, बस डिमांडेड की जगह अगर आप individualdemandschedule की बात कर रहे हो तो बाय अ कंज्यूमर ऐड कर देना, और अगर आप marketdemandschedule की बात कर रहे हो तो बाय ऑल कंज्यूमर, यानी कि मार्केट में जितने भी कंज्यूमर हैं उन सभी की डिमांड्स। ठीक है, तो इतना सा छोटा सा एक चेंज कर देना। अब यहाँ पे देखो, अब आपको पता है कि कोई भी जो कंज्यूमर है जब किसी भी गुड्स के जो प्राइजेस हैं वो क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, तो, तो हम क्वांटिटी उसकी ज्यादा खरीदते हैं। लेकिन अगर किसी गुड्स के प्राइसेस बढ़ जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि चलो आगे जब ये कम हो जाएंगे ना जब खरीद लेंगे, अभी फिलहाल के लिए हम क्या खरीदेंगे, कम खरीदेंगे। तो इसमें ऐसे बताया हुआ है, ये पी का मतलब क्या है, प्राइस, और क्यू डी का मतलब क्या है, क्वांटिटी डिमांडेड। 1 2 3 4। अब जब एक रुपये प्राइस था, 1 रुपये जब प्राइस था तो demand कितनी थी किसी भी गुड्स की, 4। ठीक है, अब जब 2 रुपये प्राइस हो गया तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी हो गई, 3, और भी कम कर दी ना, प्राइस जैसे ही बढ़ा वैसे ही क्वांटिटी डिमांडेड क्या हो गई, कम हो गई। ये क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है प्राइस में और क्वांटिटी डिमांडेड में। जैसे जैसे किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे उसकी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, और वाइस वर्सा। नेक्स्ट है 3। अब प्राइस 2 से 3 हो गया तो क्वांटिटी डिमांडेड भी कम होके 3 से 2 रह गई। ठीक है, अब जैसे ही प्राइस बढ़ गया 1 रुपए से वैसे ही क्वांटिटी डिमांडेड क्या हो गई, कम हो गई। ठीक है, तो इसके अंदर ये बताया गया है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो marketdemandschedule, इसके अंदर सारे कंज्यूमर की demand लेके चल रहे हैं, प्राइस ये वही है 1 2 3 4। अब ये क्वांटिटी डिमांडेड मान लो ए पर्सन कितना कर रहा है, 4 3 2 1। अब क्वांटिटी डिमांडेड जो है बी कितनी कर रहा है, मान लो वो 5 4 3 2। अब इन दोनों को ऐड कर दो, फोर और फाइव को ऐड कर दो नाइन, थ्री और फोर को ऐड कर दो सेवन, टू और थ्री को ऐड कर दो फाइव, वन और टू को ऐड कर दो थ्री। ये क्या बन गई? marketdemand बन गई। अब इन दोनों को ऐड करने से क्या बना? marketdemand बन गई। ठीक है, तो इसके अंदर individualdemandschedule है, ये क्या है? marketdemandschedule है। ये इसकी टेबल फॉर्म में हमने टेबुलर फॉर्म में इसको बनाया है। तो demandschedule तो क्या होता है अगर हम उसको टेबुलर फॉर्म में बनाते हैं। अब demandcurve क्या है अगर हम उसको ग्राफ के फॉर्म में बनाते हैं, graphical representation of demandschedule. इसके अंदर भी individualdemandcurve, marketdemandcurve, जो हमने ये टेबल की फॉर्म में बनाया है सिर्फ इसको ग्राफ की फॉर्म में हम प्लॉट कर देंगे। ठीक है, तो सिर्फ इतना सा इसके अंदर फर्क है। तो फटाफट से अभी हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले क्या है? individualdemandcurve. अब देखो ये कैसे बनाएंगे हम। अब यहाँ पे प्राइस कितना लिया हुआ है, वन से लेके फोर तक, ठीक है, और क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, ये भी फोर इसके अंदर लास्ट पॉइंट है ना। तो यहाँ पे हमने वाई एक्सिस पे तो क्या ले लिया, प्राइस, और यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हमने क्या ले लिया, क्वांटिटी। ठीक है, वाई इस पे क्या ले लिया, एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी। इधर ये जो एरो का साइन है वो क्या प्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ से आगे क्वांटिटी बढ़ेगी, और इधर से ये जो एरो का जो साइन है वो उस तरफ जा रहा है, यानी क्वांटिटी डिक्रीज होएगी। इसी तरीके से प्राइस का है, ऊपर जाएगा तो जो प्राइस है वो बढ़ेगा, नीचे आएगा तो प्राइस क्या होगा, कम होगा। अब देखो यहाँ पे अगर प्राइस वन है, अगर प्राइस वन है तो क्वांटिटी कितनी demand करी जा रही है, फोर। अगर प्राइस वन है, ठीक है, प्राइस यहाँ पे वन है, ठीक है, क्योंकि प्राइस का वाई एक्सिस पे है, अगर प्राइस वन है तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, फोर। तो यहां तक इसको ले आओ, यहाँ पे एक डॉट लगा दो, ठीक है, इधर क्या लगा देंगे हम, डॉट लगा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आगे टू, अगर प्राइस किया हुआ है टू तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, थ्री। प्राइस अगर टू कर दिया, बढ़ा दिया प्राइस, तो क्वांटिटी कम होके कितनी रह जाएगी, थ्री। इसको यहाँ पे मिला देंगे। अगर प्राइस कर दिया थ्री तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी रह जाएगी, अगर प्राइस यहां से बढ़ा के थ्री कर दिया तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी रह जाएगी, टू। अब आगे अगर प्राइस कर दिया फोर तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी रह जाएगी, वन। यहाँ पे प्राइस फोर कर दिया तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी रह जाएगी, वन। इसको मिला दो, ये क्या बन जाएगा हमारा demandcurve, ठीक है। अब ये क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप को दिखाता है। अब इसी तरीके से हम marketdemandcurve के बारे में बात करेंगे। अब marketdemandcurve में भी अब मैक्सिमम पॉइंट देखो, इसके अंदर सिर्फ हमें प्राइस लेना है और marketdemand वाला कॉलम लेना है। अब इसके अंदर तो प्राइस का मैक्सिमम कितना है, फोर तक है। वाई एक्सिस पे हम प्राइस ले लेंगे, एक्स एक्सिस पे वही क्वांटिटी ले लेंगे। अब इसके अंदर मैक्सिमम पॉइंट कितना है, फोर, वन टू थ्री फोर, ऐसे ही वन वन का गैप लेके प्राइस ले लेंगे। क्वांटिटी डिमांडेड में marketdemand कितनी है, हाईएस्ट नाइन है, तो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हम नाइन तक प्लॉट कर लेंगे इसको। सबसे पहले तो ये है, ठीक है। अब देखो अगर प्राइस वन है, अगर प्राइस वन है, वन कहाँ पे है प्राइस, यहाँ पे, तो क्वांटिटी कितनी demand करी गई है, नाइन। क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, नाइन। इसको यहाँ से नाइन पे, यहाँ पे, यहाँ से इसको ऊपर उठा लेंगे हम और यहाँ से वन तक, ठीक है, यहाँ पे कर दिया। अब अगर प्राइस टू है, अगर प्राइस यहाँ पे टू है तो marketdemand कितनी है, अगर प्राइस यहाँ पे टू है marketdemand कितनी है, सेवन। इसको यहाँ से टू तक ले जाएंगे, सेवन, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर प्राइस थ्री है तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, फाइव। अगर प्राइस थ्री है तो क्वांटिटी डिमांडेड फाइव है, यहाँ से इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये रहा यहाँ पर। नेक्स्ट है, अगर जो प्राइस है फोर है तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, थ्री। अगर प्राइस फोर है तो क्वांटिटी डिमांडेड है थ्री। तो यहाँ पे इसका गैप ये कैसे बना है, ये नाइन कैसे आया है, फोर प्लस फाइव, ये कैसे बना है seven, four plus three, two plus three और वन प्लस टू। ये हमने इन दोनों को ऐड करने से ये बना दी है marketdemand, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा marketdemandcurve भी बन गया। अब हमने marketdemandschedule को भी समझ लिया। अगर हम टेबल की फॉर्म में बना रहे हैं तो शेड्यूल बनेगा, अगर हम उसी को ग्राफ की फॉर्म में बना रहे हैं तो कर्व बनेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो सेशन में आगे हम इसके डिटर्मिनेंट्स करेंगे, तो आप वो भी वीडियो सेशन जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको टॉपिक समझ में आया तो वीडियो को प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में भी वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। फटाफट से अभी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।